लोभ का फल, बेताल कथा। आधी रात का समय था। चारों तरफ गहरा अंधकार छाया हुआ था। उस भयंकर वातावरण में भी शव में स्थित बेताल ने कहानी सुनाने लगा। वैशाली नगर में राम शर्मा नामक एक पुरोहित ब्राह्मण रहता था। पुरोहिताई में उसकी बड़ी अच्छी आमदनी होती थी। उसका परिवार भी छोटा था। उसके परिवार में उसके अलावा उसकी पत्नी, एक पुत्र और एक पुत्री, तीन प्राणी और थे। बिना किसी प्रकार की आर्थिक कठिनाई के राम शर्मा का जीवन व्यतीत हो रहा था। फिर भी उसके मन में कोई असंतोष घर कर गया था। वह राज्यसभा के अधिकारी, कवि और पंडितों का वैभव देखकर मन ही मन उनसे ईर्ष्या करता था। इसलिए वह बराबर यही सोचता रहता कि वह भी किसी प्रकार से राजा का आश्रय प्राप्त कर ले तो वह धन संपत्ति, महल और वाहन के साथ वैभवपूर्ण जीवन बिता सकता है। राम शर्मा का पुत्र वयस्क होकर पुरोहिताई में अपने पिता की मदद करने लगा। उस हालत में राम शर्मा के दिमाग में अचानक एक युक्ति सूझी। यदि वह हिमालय में जाकर वहाँ पर रहने वाले सिद्धों के द्वारा किन्हीं अपूर्व शक्तियों को प्राप्त कर ले तो वह भी कुछ क्षणों में बहुत धनवान बन सकता है। राम शर्मा यूं विचार करके एक दिन घर में किसी को बताए बिना हिमालय पर चला गया। वहाँ पर एक सिद्ध योगी के आश्रम में रहकर भक्ति और श्रद्धा के साथ उसकी सेवा करते हुए उसकी कृपा का पात्र बन गया। सिद्ध ने राम शर्मा के आगमन का उद्देश्य भांप लिया और एक दिन उससे कहा, वत्स, तुम एक गृहस्थ हो। तुम्हारी पुत्री और पुत्र के विवाह की जिम्मेदारी तुम पर है, इसलिए तुम घर लौट जाओ। तुमने आज तक बड़ी श्रद्धा और भक्ति के साथ मेरी सेवा की है, इसलिए तुम कोई कामना रखते हो तो मुझसे बता दो, मैं उसकी पूर्ति कर दूंगा। इस पर राम शर्मा ने कहा, स्वामी, मुझे कोई ऐसे मंत्र का उपदेश दीजिए जिससे मैं अपूर्व शक्तियाँ प्राप्त कर लूँ। सिद्ध ने मान लिया और कहा, वत्स, मैं तुम्हें एक मंत्र का उपदेश देता हूँ। उस मंत्र के प्रभाव से कुछ अपूर्व शक्तियाँ तुम्हारे वश में रहेगी। तुम कभी धन संपत्ति के मोह में पड़कर उसका गुलाम मत बनना। मंत्र शक्ति का उपयोग जनता की भलाई के लिए करना। इस प्रकार चेतावनी देकर योगी ने राम शर्मा को मंत्र का उपदेश दे दिया। राम शर्मा अपने घर लौट आया। उसके अनुपस्थिति में उसका पुत्र कृष्ण शर्मा पुरोहिताई करके परिवार का खर्च किसी न किसी तरह चला लेता था।
राम शर्मा जब लौटकर अपने घर पहुंचा तब वैशाली राज्य में भयंकर अकाल का तांडव हो रहा था। जनता नाना प्रकार की यातनाएं झेल रही थी। उसके दो साल पूर्व से ही उस राज्य में वर्षा नहीं हुई थी। राजा ने वर्षा के लिए अनेक रुद्रयाग और वरुण जाप करवाए, पर कोई लाभ नहीं हुआ। इस पर राजा ने घोषणा करवाई, अगर कोई अपनी शक्ति या युक्ति के द्वारा राज्य भर में वर्षा करा दे तो उसका स्वर्णाभिषेक करूंगा। स्वर्णाभिषेक की बात सुनते ही राम शर्मा का उत्साह बढ़ गया। अपने पुत्र को बुलाकर वह गुप्त रूप से बोला, बेटा, मैं कई तकलीफें झेलकर हिमालय पर चला गया था। वहाँ पर एक सिद्ध ने मुझको एक मंत्र का उपदेश दिया है। उस मंत्र के प्रभाव से मैं राज्य में पानी बरसा सकता हूँ। तुम्हें शायद मालूम होगा कि राजा ने वर्षा करने वाला का स्वर्णाभिषेक करने की घोषणा की है। इससे दो लाभ एक साथ सिद्ध हो सकते हैं। एक तो हमारे राज्य का कल्याण होगा और दूसरे धन संपत्ति के साथ सारे राज्य में हमारा सम्मान भी बढ़ेगा। अपने पिता की बातें सुनकर कृष्ण शर्मा के आश्चर्य का ठिकाना न रहा। उसने प्रसन्न होकर पूछा, क्या आप सचमुच मंत्र के प्रभाव से पानी बरसा सकते हैं? जनता जल के अभाव में नाना यातनाएं झेल रही है। अब तत्काल पानी बरसा कर राज्य का कल्याण कीजिए। राज्य के कल्याण की बात तो है, पर हमारे कल्याण की क्या बात है? पहले ही राजा को सूचना किए बिना मैं पानी बरसा दूं तो राजा कैसे विश्वास करेंगे कि मैंने ही पानी बरसाया है? ऐसी हालत में उन्होंने स्वर्णाभिषेक की जो घोषणा की है उससे मैं वंचित रह जाऊंगा। इसलिए हमें पहले राजा को इस बात की सूचना देनी होगी कि हम सारे राज्य में पानी बरसा सकते हैं। तब वे हमारी मंत्रशक्ति पर विश्वास करके अपने वचन का पालन करेंगे, राम शर्मा ने कहा। कृष्ण शर्मा कभी अपने पिता की इच्छा के विरुद्ध व्यवहार नहीं करता था, पर इस बार उसने साहस बटोर कर कहा, पिताजी, हम लोग अपने पेशे के द्वारा सुखमय जीवन व्यतीत कर रहे हैं, इसलिए ऐसी हालत में स्वर्णाभिषेक से हमारा क्या प्रयोजन है? अपने पुत्र का उत्तर सुनकर राम शर्मा क्रोधित हो उठा और बोला, तुम्हें तो दुनियादारी का अधिक अनुभव नहीं है, मेरा कहा मान लो। यूं पुत्र को डांट कर फिर बोला, सिद्ध ने मुझे जिस मंत्र का उपदेश दिया है उसे तुम्हें भी सीख लेना ज़्यादा उत्तम होगा। यूं समझकर उसने कृष्ण शर्मा को मंत्रोपदेश दिया, बेटा, तुम स्नान करके ईश्वर का ध्यान करो, तदनंतर उत्तर की दिशा में एक पैर पर खड़े हो जाओ। इसके बाद जब तुम तीन बार इस मंत्र का पाठ करोगे तो वर्षा हो जाएगी। यदि तुमको वर्षा बंद करवानी है तो उसी पद्धति में वापसी मंत्र का तीन बार पठन करना होगा। यूँ कहकर वह उसी वक्त राजसभा की ओर चल पड़ा।
राजा राम शर्मा की बातें सुनकर बहुत प्रसन्न हुआ और बोला, पंडित जी, अब तत्काल पानी बरसाइए। आपको विदित ही होगा कि मैंने पानी बरसाने वाले का स्वर्णाभिषेक करने की घोषणा की है। विश्वास रखिए कि निश्चय ही मैं अपने वचन का पालन करूंगा। इसके बाद राम शर्मा वैशाली नगर की उत्तरी दिशा में एक तालाब की मेड़ पर स्थित शिवजी के मंदिर में गया। उसने सबसे पहले तालाब में स्नान किया। तब उसकी मेड़ पर उत्तर की ओर मुंह करके खड़े होकर तीन बार मंत्र का पठन किया। उसी समय वैशाली राज्य में काले बादल छा गए। पृथ्वी को कांप देने वाले प्रभंजन के साथ वर्षा होने लगी। राम शर्मा प्रसन्नतापूर्वक शिव मंदिर के अंदर चला गया। नगर की जनता आनंद से घर से बाहर निकलकर गलियों में नाचने लगी। राजा अपने परिवार के साथ वर्षा में भीगते हुए शिव मंदिर में आए और हाथ जोड़कर राम शर्मा से बोले, महाशय, आपके अनुग्रह से वर्षा हुई और देश की रक्षा हुई है। वर्षा को रोकने के लिए जब तक मैं खबर न भेजूं तब तक इसी प्रकार बारिश होने दीजिए। यूं कहकर एक भारी सोने की थाल में स्वर्ण मुद्राएं और नवरत्न राजा ने भर दिए और उस थाल को राम शर्मा के हाथ देकर अपने महल को लौट आए। मंदिर के बाहर प्रलयकारी भीषण गर्जन के साथ वर्षा हो रही थी और भीतर राम शर्मा अकेले ही बैठकर राजा से प्राप्त स्वर्ण मुद्राओं और नवरत्नों की गिनती कर रहा था। उसकी आंखें उस द्रव्य को पाकर चमक रही थी। उसी वक्त चार डाकू मंदिर में घुस पड़े और राम शर्मा की हत्या करके उस संपत्ति को उठा ले गए। उस दिन शाम तक वर्षा होती ही रही। राजा ने मंत्री से परामर्श किया। तब वे इस निर्णय पर पहुंचे कि उस समय तक राज्य भर में जो बारिश हुई वह पर्याप्त है। इसके बाद उन्होंने यह समाचार देने के लिए मंत्री को राम शर्मा के पास भेज दिया। वहाँ पर मंत्री ने देखा कि राम शर्मा की हत्या हो गई है। मंत्री ने राजमहल में लौटकर यह खबर सुनाई। राजा यह खबर सुनकर बहुत दुखी हुए। तब यह सोचकर उन्होंने मंत्री को राम शर्मा के घर भेज दिया कि शायद इस जल प्रलय को रोकने में राम शर्मा का पुत्र कोई मदद पहुंचा सके। कृष्ण शर्मा अपने पिता की मृत्यु का समाचार सुनकर अत्यंत दुखी हुआ। उसकी माँ और बहन के दुख की कोई सीमा न रही। इस पर मंत्री ने उनसे कहा, तुम लोग शांत हो जाओ। वर्षा के अभाव में मरुभूमि बनने वाले वैशाली राज्य को राम शर्मा ने अपने मंत्र के बल से बचाया। हथियारों की वजह से तुम्हारे परिवार को ही नहीं बल्कि सारे राज्य के लिए अपार क्षति हुई। अब हमारे सामने यह सवाल है कि इस समय पूरे राज्य में होने वाले जल प्रलय से रक्षा करने की जिम्मेदारी राम शर्मा के इकलौते पुत्र की है।
थोड़ी देर बाद कृष्ण शर्मा ने अपने दुख पर नियंत्रण किया। फिर अपने ही मकान में एक पैर पर उत्तर दिशा की तरफ अभिमुख हो खड़े होकर उसने वर्षा के बंद होने का मंत्र तीन बार पढ़ा। तत्क्षण वह मुसलधार वर्षा बंद हो गई। मंत्री ने अपना मस्तक झुकाकर कृष्ण शर्मा को प्रणाम किया और कहा, कल भरी राजसभा में राजा आपका सम्मान आपके पिता के सम्मान से भी कहीं ज़्यादा बड़े पैमाने पर करना चाहते हैं। मैं स्वयं कल प्रातःकाल आपको हाथी के हौदे पर बिठाकर ले जाने के लिए आऊँगा। यूँ कहकर मंत्री चला गया। दूसरे दिन प्रातःकाल मंत्री हाथी के हौदे के साथ दल बल सहित कृष्ण शर्मा के घर पहुंचा, पर वह महा मकान के किवाड़े पर ताला लगा देख आश्चर्यचकित हुए और साथ ही उन्हें दुख भी हुआ। बेताल ने यह कहानी सुनाकर कहा, राजन, कृष्ण शर्मा राज सम्मान का तिरस्कार करके अपना घर छोड़कर किसी अज्ञात प्रदेश में चला गया। इसका कारण क्या है? उसके पिता ने काफ़ी श्रम उठाकर जो मंत्र शक्ति प्राप्त की वह इस समय कृष्ण शर्मा के वश में भी थी। साथ ही राजा से प्राप्त होने वाले अपार धन को लेकर वह अपना सारा जीवन सुखपूर्वक बिता सकता था। क्या इस डर से वह नगर छोड़कर भाग गया कि संपत्ति के लालच में डाकू उसकी भी हत्या कर डालेंगे, या कोई दूसरा कारण था? इस संदेह का समाधान जानकर भी आप ना दोगे तो याद रखिए कि आपका सर धड़ से अलग हो जाएगा। इस पर विक्रम ने बताया, कृष्ण शर्मा अपने पिता के समान अधिक महत्वाकांक्षी नहीं था, बल्कि उसके पास जो कुछ था उसी से वह संतुष्ट रहने वाला था। उसने अपने पिता से जो बातें कही उन्हीं से हमें उसका उद्देश्य मालूम होता है। कृष्ण शर्मा धन संपत्ति के प्रति अधिक मोह रखने वाला व्यक्ति नहीं था, इसलिए वह अपने पिता के द्वारा प्राप्त मंत्र शक्ति का उपयोग कभी भी जनता के कल्याण के कार्यों में कर सकता था। उसकी आवश्यकता फिलहाल वैशाली नगर के लिए नहीं थी। धन छोड़ने की प्रवृत्ति उसके अंदर बिल्कुल नहीं थी, इसलिए डाकुओं का भय भी उसे सता नहीं सकता था। इन्हीं कारणों से वह राजा के द्वारा प्राप्त होने वाले धन के लोभ में न पड़कर परिवार के साथ वह किसी अज्ञात प्रदेश में चला गया। राजा के इस प्रकार मौन भंग होते ही बेताल शव के साथ अदृश्य हो पुनः पेड़ पर जा बैठा।